श्री amarnath yatra भले ही हिंदुओं की तीर्थ यात्रा हो, लेकिन इस यात्रा के साथ एक मुसलमान परिवार का भी संबंध है। ये वो परिवार है जिसको अमरनाथ गुफा खोजने का श्रेय जाता है। अमरनाथ गुफा की खोज करने वाले buta malik थे, जो कि मुस्लिम थे। पंजाब केसरी टीवी की टीम श्री amarnath yatra पर गई हुई है और आज हम आपको डेढ़ सौ साल पहले अमरनाथ गुफा की खोज करने वाले buta malik की चौथी पीढ़ी से मिलाते हैं और जानते हैं अमरनाथ गुफा का इतिहास।
श्री amarnath yatra भारत की प्राचीनतम और दुर्गम रास्तों में से होकर गुजरने वाली यात्रा है। इस यात्रा में एक गुफा है जहां पर प्राकृतिक रूप से हिम का शिवलिंग बनता है, यानी कि बर्फ का शिवलिंग। लेकिन क्या आपको पता है कि इस शिवलिंग की खोज किसने की, या यूं कहें कि इस गुफा की खोज किसने की? जिन्होंने की उन्होंने आज से करीब 150 वर्ष पहले की थी। उनका नाम था buta malik, जो कि कश्मीर के रहने वाले थे और वो थे अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट के। आज हम उसी मलिक मोहल्ला में पहुंचे हैं अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट के, और जिस घर के सामने मैं खड़ा हूं ये वही मलिक मोहल्ला है जिसमें buta malik किसी समय रहा करते थे, लेकिन आज उनकी पीढ़ियां इस घर में रहती हैं। हम उनसे बातचीत करेंगे कि आखिरकार इतिहास क्या है श्री amarnath yatra जी का और कैसे उन्होंने इस गुफा की खोज की थी। यूँ तो भारत के कई प्राचीनतम ग्रंथों में श्री amarnath yatra का जिक्र है और उसी गुफा का भी जिक्र किया गया है जिसमें भगवान शिव हिम शिवलिंग के रूप में बैठे हुए हैं, विराजमान हुए हुए हैं। लेकिन ये जो यात्रा है आज से 150 वर्ष पहले कैसे शुरू हुई थी, buta malik ने कैसे इस यात्रा की खोज की, इस चीज़ के लिए बातचीत करने के लिए आइए हम चलते हैं उनके जो आगे पीढ़ियां हैं, वंशज हैं, उनसे बातचीत करने के लिए हम उनके घर चलते हैं और बातचीत करेंगे कि कैसे उन्होंने इस गुफा की खोज की थी। तो जिन्होंने amarnath yatra की खोज की थी उनका नाम था buta malik, जो कि इसी अनंतनाग ज़िले के रहने वाले थे। ये मलिक मोहल्ला जिनमें आज भी उनके जो वंशज हैं, अगली उनकी पीढ़ी दर पीढ़ी इसी मोहल्ले में रह रही हैं। हमारे साथ भी उनके ही परिवार के मेंबर हैं, उनसे बातचीत करेंगे कि आखिरकार कैसा था वह माहौल, या फिर उन्होंने जो इन्फॉर्मेशन पीढ़ी दर पीढ़ी आगे पास की होगी तो वो क्या इन्फॉर्मेशन थी, कैसे उन्होंने श्री amarnath yatra की गुफा की खोज की थी। उनके परिवार मेंबरों से हम बात करेंगे। जी सर, सबसे पहले पंजाब केसरी टीवी में आपका स्वागत है।
अ, सर आपका नाम?
मोहम्मद रमज़ा मलिक।
जी मलिक साहब, वो buta malik जी थे जिन्होंने श्री amarnath yatra जी की खोज की थी आज से लगभग डेढ़ सौ वर्ष पहले। उन्होंने अपनी बात अपने परिजनों को बताई होगी और आगे पीढ़ी दर पीढ़ी चलती हुई आपके तक भी पहुंची होगी इन्फॉर्मेशन। क्या आप हमारी जनता को बताएंगे कि आखिरकार कैसे buta malik जी ने श्री amarnath yatra की जो गुफा है उसकी खोज की थी?
जी, वो तो शेफर्ड्स एज शेफर्ड वहाँ थे, तो वहाँ से उन्होंने क्या है, जब साधु देखे तो वो आ, उनके पीछे पीछे गया, वो एक गुफा में बैठे थे। तो गुफा में बैठ के और कुछ देर वो उनके साथ रहे, तो उन्होंने उसको एक अंगारे का ठेला दिया। तो फिर जब वापस आए थोड़ी देर के लिए तो वहाँ से और साधु पीछे आ रहे थे। उन्होंने कहा यहाँ से कोई साधु जा रहा है, तो उन्होंने कहा हाँ ठीक है हम दिखाएंगे। जब वहाँ गए तो वहाँ साधु नहीं थे, तो वहाँ शिवलिंग बना था।
जी, तो मैं एक बार अपने दर्शकों को बता दूं उनके कहने का क्या मतलब था कि जो buta malik जी थे वो शेफर्ड थे, यानी कि चरवाहे थे। एक बार वो एक रास्ते से गुजर रहे थे, तभी अचानक से ना बारिश आ जाती है, जो कि कहानियों में बताया गया है कि आखिरकार कैसे इस अमरनाथ गुफा की खोज हुई। तभी वो एक गुफा में जाते हैं और वहाँ पर उनको एक साधु मिलते हैं। साधु उनको एक पोटली देते हैं जिसमें कि कुछ कोयले होते हैं, क्योंकि पहले गैस तो होता नहीं था जिसमें खाना बनाया जा सके या किचन का अन्य काम किया जा सके। तो जब उन्होंने वही पोटली अपने घर पर आकर खोली तो वो उसमें से सोने की मोहरें निकली। तो buta malik जी ने सोचा कि क्यों ना दोबारा फिर से एक बार उसी साधु से मिला जाए। वो दोबारा गुफा में पहुंचे, लेकिन उस जगह पर साधु तो नहीं थे, लेकिन एक बर्फ का शिवलिंग बना हुआ था, जिससे कि साफ होता था कि वो भगवान शिव थे जिन्होंने साधु के रूप में buta malik जी को दर्शन दिए थे। क्या मलिक साहब, क्या मैंने सही सही बोल, बोला मैंने?
बिल्कुल बिल्कुल, ये सही बात है। बात तो यही है कि अब आज आप वो buta malik से ने वहाँ देखे तो उनके पीछे वो और भी साधु आ रहे थे जो उनको ढूंढ रहे थे, तो वहाँ नहीं मिला, वहाँ बर्फ़ का वो मिला शिवलिंग।
जी
तो ये बात सही है जो आपने कही है।
जी, तो buta malik जी से आपका क्या रिश्ता था? वो आपके दादा परदादा या कौन सी पीढ़ी में से आप?
वो हमारे पीढ़ी एक थी, समझो ये तीसरी चौथी पीढ़ी चल रही है, तब से चौथी पांचवी मेरे ख्याल में पीढ़ी चल रही है।
डेढ़ सौ साल पहले अमरनाथ गुफा की खोज हुई और ये पवित्र यात्रा शुरू हुई। ये यात्रा शुरू होने के बाद अमरनाथ गुफा की खोज करने वाले मलिक परिवार को अहम दर्जा दिया गया। इस परिवार को श्री amarnath yatra पर चढ़ने वाले चढ़ाव में से एक तिहाई हिस्सा मिलता है, लेकिन श्राइन बोर्ड बनने के बाद इस परिवार को कुछ भी नहीं मिल रहा। ये buta malik की चौथी पीढ़ी कह रही है और वो अपने हक की मांग कर रही है।
सुनने में ये भी आया है कि श्राइन बोर्ड की तरफ से पहले कुछ मदद दी जाती थी आपके परिवार को, शायद अब उस मदद पे कंट्रोवर्सी चल रही है। क्या आपको श्राइन बोर्ड की तरफ से अभी भी कोई वित्तीय सहायता मिल रही है?
जी नहीं, ये बात सही है कि हमें पहले जो पहले तो श्राइन बोर्ड नहीं था, पहले पूरा जैसा कि इसमें अखाड़ा चल रहा, अखाड़ा जो जम्मू से छड़ी लेके आते थे और पंडित भी इसमें थे और हम मलिक भी, मलिक डायनास्टी भी, हम दो पूर्णमासी में वहाँ जाया करते थे। लेकिन जब से श्राइन बोर्ड बना तो वोहरा जी गवर्नर थे, उन्होंने हमारे साथ पहले ऐसा किया कि आपको इसके बदले हम आपको एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बना के बनाइए। तो हमने उसमें पैसा इन्वेस्ट किया, हमने टेंट खरीदे, चालीस टेंट खरीदे। तो एक साल उन्होंने दिया चालीस टेंट, हमने चालीस टेंट के लिए बिस्तरा खरीदा, एक साल दिया तो उसमें चलो बचा या न बचा तो वो वक्त की बात है, तो फिर वो बंद किया, कुछ नहीं मिलता है अब।
तो सर, सिर्फ वित्तीय सहायता नहीं मिलती है, किसी भी तरीके की सहायता आपको श्राइन बोर्ड की तरफ से नहीं दी जाती?
जी नहीं, जी नहीं, श्राइन बोर्ड तो हमें पूछता भी नहीं है।
तो आपने कभी किसी हायर अथॉरिटी से बात करने की कोशिश की?
जी, गवर्नर साहब से हम मिला करते थे तो वो हमें यही आश्वासन दे रहा था कि हाँ आपके साथ इंसाफ किया जाएगा, आपको मिल जाएगा अपना, आपको कुछ नहीं है। लेकिन अभी तो कुछ नहीं मिल रहा है, न मिला हमें।
जी, खबरों में ये भी आया था कि आपके परिवार की तरफ से एक कोर्ट में केस भी चल रहा है कि हमें भी सहायता दी जाए, क्योंकि हमने लगभग 120 से 130 वर्षों तक उस गुफा में सेवा की है, तो उसके बदले में हमारे भी परिवार का हक बनता है क्योंकि हमने उस गुफा की खोज की थी। वो क्या चल रहा है पूरा केस?
वो केस तो जो चल रहा था वो जम्मू कोर्ट में चल रहा था। अभी एक दो साल से हमें पता नहीं है, जो इन जो इस केस में चला रहे थे वो बीमार हो गया, तो तब से हमें पता नहीं है केस को क्या किया, केस ऐसा ही है या चल रहा है या ख़त्म किया, क्योंकि ये गवर्नमेंट का मामला है, अब गवर्नमेंट ने अपने हाथ में ले लिया। तो हमारी यही ख्वाहिश है कि हमको या तो पूरा वो जितना हमने चालीस टेंट उस टाइम ख़रीदा, चालीस टेंट का सामान ख़रीदा, या उसका हमको मुआवजा मिले और अपना हक मिल जाए।
जी, तो आपने कभी किसी से बात करने की कोशिश की? अगर आप अभी जैसे कि amarnath yatra चल रही है, आपने अभी अपना टेंट लगाया वहां पर कोई?
जी नहीं, अब तो परमिशन वहाँ मिलता है, वो परमिशन हर एक को एक एक दो दो टेंट मिलता है। तो अगर अगर आ, हमको हमने भी परमिशन भरा है, लेकिन कभी वहाँ से निकला नहीं है, वो चीरियों पर मिलता है, वो डीसी साहब देते हैं, लेकिन एज श्राइन बोर्ड हमें कुछ नहीं मिला।
जी, तो आपकी आगे क्या उम्मीद है या आप क्या मांग करते हैं प्रशासन से कि आपकी बात सुनी जाए?
तो हम पहले भी जो वोहरा साहब गवर्नर साहब थे उसको हर साल हम मिला करते थे, जैसा कि उन वहाँ हमारे कोई एक आदमी जाया करता था, जैसा कि वो पहलगाम आते थे, हम उनसे मिलते थे, उनसे रिक्वेस्ट करते थे, वो तो हमें इत्मीनान दे रहा देता था कि हम जी भाई आपके साथ कोई गलत काम नहीं होगा।
जी सर, पंजाब केसरी से बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये वही मलिक परिवार में से हैं, buta malik, जिन्होंने श्री amarnath yatra जी की खोज की थी। इनका कहना है कि पहले श्राइन बोर्ड बनने से पहले करीब करीब एक तिहाई जो चढ़ावे का हिस्सा था इनको मदद के रूप में या तोहफे के रूप में दिया जाता था, क्योंकि इनकी एक अहम भूमिका है श्री amarnath yatra जी की तलाश करने में। तब से तकरीबन डेढ़ सौ वर्षों से लगातार amarnath yatra चल रही है। 120 से 130 वर्षों तक इनको काफ़ी सहायता दी गई, लेकिन जब से श्राइन बोर्ड बना है पिछले करीब 20 वर्षों से, तब से लेकर आज तक इनको किसी भी तरह की कोई मदद नहीं दी गई। और इनकी मांग यही है कि प्रशासन इनकी बात सुने और इनको मदद दी जाए। अगर प्रशासन ने इनकी मदद नहीं भी करनी तो कोई बात नहीं, लेकिन जो प्रशासन इनके साथ वायदा वायदा किया था कि आप टेंट खरीदें, आप वहां पर टेंट लगाकर आप अपनी इनकम का एक सोर्स पैदा कर सकते हैं, अभी प्रशासन अपनी उस बात से भी पैर पीछे खींच रहा है। ये मलिक परिवार ने हमको ये बात बतलाई है। थोड़ा हो गया कैमरामैन अनिल दे नाल मैं जतिन कुमार शर्मा, अनंतनाग।